अरे फिर से वो उठा के चले आए अरे कोई लाजचरम है के ने स्टूडेंट के नाम पर अरे वो स्टूडेंट ही क्या जो क्लास में लेट ना आए अरे इतने कित्य सिंसिर हो तुम लोग भई पढ़ाई में इतने ने तो हमारे जमाने के टॉपर भी सिंसिर नहीं थे कि इतने टाइम पे लक्षप्र आकर पूरे भ्यान से काण में लक्त्र प्र आके aí सब्सक्राइब कर देते हैं लेक्चर कंटीनू कर देते हैं लास्ट टाइम का वही अपना सोलर वाला तो पिछली बार का तो लेक्चर हमने पूरा कुर्बान कर दिया था वही नॉन इस बार हमें जिस पर लेक्चर पूरा हमारा बरसाना है यानि जिस टॉपिक के ओपर डिटेल में घुसना है वह है वह है इसके अंदर हमारे पास एक बहुत बड़ा एरिया है जो सूरत की गर्मी आराम से बैठके लेता रहता है और उसके छोटे से अब्सॉर्बर सर्फेस प पर फोकस कर देता है तो यहां पर मैं आपको कुछ अलग-अलग टाइप के कॉंसेंट्रेटिंग टाइप के सोलर पैनल का फोटो बता रहा हूं जिसमें आपको एक दो किरने दीख रहे हूं कि जो एक जिए पर फोकस हो रही है यह उसका बीसिक वर्किंग है तो बहुत ही पोटो देखते आप समझे होंगे कि इसके अंदर जो absorbing surface area है यानि हमारा जो absorber material है उसका surface area हमारे receiving surface area से बहुत छोटा होता है और इस difference को हम लाते हैं convex lens या पर किसी reflective surface की मदब से जो हमारे reflecting area पर या जो भी solar radiation हम मिल रहे हैं उनको converge करते हैं या फिर concentrate करने में help कर देते हैं और obviously क्योंकि हमें पूरे दिन भर सुरज भई अपना कोई रिष्च दाया तो है नहीं कि एक जिगा पर fix रहेगा कि भई मेरे को solar करने तो यही पर बैठा रहे ना नहीं न वोसका time fix है कि सुबह उगा शाम को डूबेगा और उस दर्मियान वो एक जिगा fix तो बैठने वाला नहीं पूरा चलता रहेगा पात follow करके तो उस पात के हिसाब से अलग-अलग time पे हमें हमारे solar collector को अलग-अलग direction में face करवाना पड़ेगा ताकि हमें maximum efficiency मिल सके तो अब यह कोई जादू टोना तो है नहीं कि मैंने solar को बोल दिया गए तुझे चाप सूरज को follow करना है नहीं follow किया तो तेरे को फोड़ कर रख दूँगा उसमें कुछ दिमाग तो है नहीं तो हमें ही मेनत करनी पड़ेगी कि उसके अंदर हम ट्रैकिंग सिस्टम डाल देंगे जो solar यानि sun की position के हिसाब से हमारे collector को उसके respect में tilt कर देगा फिर position कर देगा कि जिससे हमें maximum efficiency मिल सके sun की direction में तो यह हमारा basic clear concept है कि concentrating solar panel किस तरह से काम करता है लेकिन क्या है ना कि आपके exam वालों को इतने अपर level पे पूछने में मजा नहीं आती उनकों के अंदर deep में आप जितने answer द्याओं के उसके अंदर deep deep घुसा घुसा के आपको अंदर answer पूछते है इसलिए हम भी थोड़ से deep में जाएंगे ताकि वैसे time पे आपको रोना ना पड़े तो इसके अंदर और भी 6-6 type की category आती है concentrating वालों के अंदर तो उसमें सबसे पहला तो है वह फ्रेस्ने लेंस collector अब एक हिंट आपको बताता हूं कि जिससे आपके साहरे के जितने भी collector आप पढ़ने वाले वह concentrating type के वह उसका एक paragraph तो आप खुद बनाए लोगे तो पहले पहले अगरा हमें हमें तीन चीज़े clear करनी है कि पहला वो tracking type का है या non tracking type का दूसरा उसके अंदर lens यूज के आई यह reflecting surface concentrate करने के लिए solar radiation को और तीसरा उसके अंदर हमें point focus मिल रहा है या कोई दूसरे type का focus मिल रहा है यह जो तीसरा point है न यह मैं आपको बाद में detail में समझाऊँगा कि यह point focus वाली बात पर क्यों focus करना है हम लोगों को तो फिलाल हम इस personal lens collector पर आते हैं बहुत एक अच्छा नाम है यह scientist का personal कहीं का एक topic बढ़ा दिया हमारा तो जैसे कि मैंने कहा पहले तो non tracking type का collector है यानि यह अपनी position पर fix रहेगा और obviously क्योंकि यह अपन करके concentrate कर सके हैं दूसरा के concentrate करने के लिए solar energy को हम यहाँ पे नाम के जैसे ही personal type का lens यूज करते हैं यह personal lens क्या है वो मैं आपको picture से समझागा क्यूंकि आपने सिर्फ convex और concave lens के बारे में ही पढ़ा होगा 10th में उसके आगे तो आप खुद पढ़ेंगे नहीं और तीसरा कि यह भई point focus करता है यानि सारी जितने भी radiation है उनको एक point पर focus कर देगा आपने क्रिश पिच्चर में जो पेन आथा है light pen की एक point पर focus कर देता है तो यह हमारा fresnel lens भई तो normal lens जो होता है वो हमारा कुछ आथ के shape का होता है इस type का या फिर इसको opposite ऐसा यह हमारे convex concave shape है तेकिन य lens है न यह एक बाजो से flat होता है उसके ओपर यह कुछ काटे जैसे shape अब देख सकते हैं इस type के तो यह क्यों है तो इसका यह special construction यह इसलिए दिया गया है कि इसके ओपर जितने भी parallel raise गिरेगी सुरच डादा की उन सब को converge कर देगा बाकी क्या होगा कि आपको पता होगा lens law के हिसाब से कि कोई particular point में से pass होने पर ही आपकी raise concentrate हो पाएगी लेकिन हमें उसको जाद एक point पे जल्दी concentrate करना और सब को concentrate करना है इसलिए हम इसको इस type के geometry देते हैं कि यह जो उपर नीचे वाली surface है यह सब को तुरं एक point पर हर एक को छोड़े विना concentrate कर देती है और इसका distance की जहां पर सारे radiation concentrate होंगे वो distance कम कर देती है यानि हमारा जो size है collector का वो छोटा हो जाता है और fresnel lens की एक हासियत है कि इसकी transmissibility बहुत ही अच्छी है यानि इसके अगर मैंने 100% intensity वाला कुछ radiation डाला है तो मुझे दूसरे साइट में at least 98 या 99% तो मिली जाएगा इतनी अच् कर देता यानि radiation को pass on होने देता अपने अंदर से और जो dispersion है वो minimum यानि ना के बराबर है क्योंकि कई पार lens में क्या होता है कि वो उसको disperse कर देते है या फिर absorb कर ले तो वैसा इसके अंदर कुछ नहीं यह पूरी तरस है उसको concentrate करने में जुटा हुआ है भई हमारा खिला रहा है यह पहला का design है कि जब हमारे पास solar thermal power plants का concept नहीं था लेकिन अब हमारे पास thermal power plants का concept आगे है solar वाले तो हमारा idea यह हमें पानी को steam में convert कर सकते हो naturally energy से तो वो उस पर जाना चाहिए और exam के point of view आपके लिए यह figure ज्यादा बेटर रहेगी कि आप एक tube को focus point पे चाहिए अब इस tube के अंदर से हमें जिस fluid को heat करना है हम उसे pass करेंगे तो जैसे ही उस focus point से pass होगा fluid हमारा वो तुरंध हीटा हो जाएगा और एक और बात में आपको बता दू कि आप सोच रहोंगे कि पहली figure में fresnel lens उल्टा था या फिर इस figure में उल्टा है तो उसका हमारा topic अब नहीं है इस fresnel lens को हम उपर नीचे कैसे भी set कर सकते हैं उससे ज़्यादा फरक नहीं पड़ता क्यूंकि इसका काम यही है कि concentrate अच्छे से कर देता है चाहे उल्टी साइड रखो या सीधी साइड रखो मेन हमारा point यह है कि यहाँ पर इस fresnel lens की वज़े से हमारा concentration power बढ़ गया है और हमें एकदम high temperature मिल गया है जिसको हमने पानी को steam में convert करने के लिए use किया है तो यह तो आपका एक type का हो गया अब इसके बाद का second type है उसका नाम में Winston collector यह पहले के टाइप होते है ना यार इनका नाम सुनके हुसाइद सैंटेशनों को कुछ काम देंदा नहीं है अपना नाम history में उतारने के लिए collectors को नाम पना दे दिया यार अरे इतना ही शौक था collector collector बने का खुद collector बन जाते चलो अब यह जो Winston collector है इसके यह भी non tracking type का है और इसके अंदर concentrate करने के हम reflective surface का use करते हैं पहले वाले में lens था यहां पर reflective surface है तो यहां पर आप देख सकते कि यह कुछ पैराबोला जैसा shape हमने बनाया है और यह पूरा shape actually internally reflect करने वाला mirror coating से ढखा गय तो यह जो parabolic reflector है यह जितने भी solar radiation को है receive करेगा और इसके बाद इस shape की वज़े से क्योंकि यह curvature है तो किसी भी curvature का एक center point होता है और यह सारे center point coincidentally solar radiation के focal point से match कर जाते हैं अब जहां पर हमारा focus आएगा वही से बेटा आपको tube pass करने है यह बहुत ही common logic है कि जहां पर focus हो रहा वही भी आपके tube मिलेगी और obviously tube के आज वह भी भर भर के absorber plate absorber material अपर डालना है ताकि सारी intensity जो है solar concentration concentrate होने वाली को इसको मिल जाए अब यहां पर जो tube है पहले glass tube है उसके अंदर फिर आपके absorber plate से ढकिवे tube और इन डोनों absorber और glass tube के बीच में जरा सा gap है जिसके अंदर इसके अंदर हम पानी को 100 से लेकर 150 degree Celsius तक की steam में convert कर सकते हैं easily और इसके अलावा हमारे जो scientist है ना बहुत खुजली चलती लेते हैं उनको शांती से बैठ नहीं सकते हैं तो उन्होंने क्या किया यह जो absorber material था उसकी जिएक special high cost वाला scientific material design के जिसके absorbing capacity नॉर्मल से भी बहुत क tracking system के साथ install कर दिया तो भई यहाँ पर मैनत फेल नहीं होई मैनत रंग लाई होंगी लेकिन हमारे ले काम बढ़ गया पढ़ने का यह इतना जुगाड करने से जो 100 से 1500 degree Celsius तक का तापमान में रहे था अब हमें 300 degree Celsius तक की range में मिलने रग गया क्योंकि tracking system obviously efficiency increase करे और plus जो हमने absorbing material change कर दिया उसकी वज़े से भी जो heat absorb हो रही थी वो भी बढ़ गया इसलिए obviously जो temperature आपको मिल रहा था वो बढ़ गया और क्योंकि इतना high temperature हमें इन में मिल सकता है इसी लिए हम इनको power generation में use कर सकते हैं लेकि power generation में ऐसे एक ट्यूब से काम नहीं होगा बहाँ पर हमें ऐसे कई सारी tubes को एक series में connect करना बढ़ेगा और इस type का system होता है कि जिसके अंदर हम कई सारे solar collectors को इस तरह जोइन कर देते है ताकि हमें high mass flow rate में steam मिल सके एकदम high quantity में steam मिल सके इसे हम कहते है solar boiler setup और इनका यह जो shape है यह parabolic collectors की तरह है इसलिए हम इने compound parabolic collectors कहते है क्योंकि pure parabola नहीं जरा सा curvature नीचे bend हो रहा है उटे साइड में इसलिए compound parabolic collectors कहते है तो अब हबारे next जो है वो है parabolic disc collector इन दोनों के नाम में confused बिलकुल नहीं होना है पहले जो था वो compound parabolic था यहां पर हमें disc है पहले पूरा एक shell था parabola का लेकिन यहां पर disc है यह बात का खास दियान रखना है तो obviously यहां पर भी हम parabola है लेकिन parabolic shape की एक बड़ी disc को as a reflective surface यहां पर use कर रहे है तो जितने भी solar radiations आएंगे उनको यह disc जो है उस disc के parabola shape का जो center होगा उस point पर focus कर देगा और यहां पर आप shape देख सकते हैं कि भई इस type का हमारा parabola होता है 3D dimensional figure में तो उसके उपर तार से आप जोड़ सकते हैं यहां पर अपना receiver तो सारे radiation इस तरह से टकरा के उससे जाएंगी उपर यहां फिर दूसरा step के उसके बीच से आप छोट असा connector रख सकते हैं यहां पर बीच से और यहां पर आपका major heating source मिलेगा और इसके अंदर यहां मिलेगा तो अलग-अलग tribe के construction है जो scientist अपने-अपने design बनाते रहते हैं patent के खर्चे से बचने के लिए लेकिन एक बार patent हो गया तो फिर वो भी कुछ नहीं और क्यूंकि इसके अंदर clearly आपको दिख रहा है कि जो absorber surface area बहुत-बहुत छोटा है इसके अंदर यह इतना पिद्दी जितना इतना सा यह इतना सा पिद्दी एक्दम पिद्दी तो इसकी वजह से जो हमारा heat loss जो होता है वह बहुत कम हो जाता है इस छोटे से एरिया की व temperature तो यहां पर हमें बहुत जादा high temperature ऐसे ही मिल जाता है इसलिए यहां पर हम 200 degree Celsius तब की steam एकदम आसानी से generate कर सकते हैं और इसलिए यह setup भी हम solar boilers चलाने के लिए use कर सकते हैं यह एक बात में आपको समझा देता हूं कि आप सुच रहेंगे इतने छोटे कंटर में पानी कैस से पास होके चला जाता है और वो जो छोटा सा टाइम है ना कि जब पानी वहां से जस्ट पास होता है उस छोटे से के टाइम के अंदर उसको 200 degree Celsius जितना पान मिल जाता है तो आप समझ सकते हों कि कितना ज़्यादा गर्मी यहां पर concentrate हो रही है चलिए भाई अब आ रहे है अपना थोड़ा सा हटके वाला character क्यानी थोड़ा सा अलग वो है cylindrical parabolic collector तो इसके अंदर भी भाई पहले तो mirror strip से हम concentration करेंगे और यहां पर सिफ यही एक नमूदा है जिसके अंदर आपको line focus मिलता है पहले जितने भी आप पढ़ चुगे वो सब point focus वाले तक एक point पर concentrate करेंगे लेकिन यहां पर आपको पूरी continuous line के उपर focus मिलेगा वो कैसे अभी आप देखेंगे तो यह जो आप figure देख रहे हैं इसके अंदर पहले तो यह जो हमारा cross section है ना यानि इसको आप काटके देखेंगे एक time पर तो इसका जो cross section दिखेंगा शिफ वो तो पहरे parabola दिखेंगा लेकिन इस parabola को हमने एक length दे दी तो इसके जैसे parabola भी है और cylindrical जैस connect करके length बनाई है तो उस पूरी point को भी हमने extend कर दिया यानि जिस पहले एक point पर focus हो था वो point भी बहुत सारे आ गए और collection of point को हम line केते हैं इसलिए हमे line focus मिल गया और जहां पर यह line focus है ना उसी line focus के उपर exact आपको एक conductor material की tube बिठा रेलियस एकदम धासू तो उससे क्या होग होगा क्योंकि focus line पर सारे solution focus होने वाले हैं तो यह conductor tube जो है उस focus से heat absorb करेगी अब इस conductor tube से जैसे ही पानी पास होगा आपका पानी गरम हो जाएगा और आपको मिल जाएगा वाओ magic नहीं magic नहीं यह logic है और यह जो हमारा पूरा setup है ना यह collector वाला इसके अंदर tube डालने इस पूरे setup को हम एक stand पे setup fix कर देते हैं कि वो पूरे दिन सूरत दादा की position के हिसाब से adjust होगा इस तरह से तो यहाँ पर आप देख सेथे कि दो collector supports के उपर हमने support कर दिया और इसके अंदर हमने solar tracking system भी install कर ही डालना यानि यह tracking type का है आपको याद रखना है अब में बार बार नहीं कहूंगा यह tracking type का है और पूरे दिन सूरस दादा जैसे इदर उदर हिलते रहेंगे इदर उदर यानि एक ही रस्ते से हिलेंगे तो उस रस्ते के इसाब से यह जो pipe है वो तो fix रहेगा लेकिन यह जो passage बहुत लंबा हो गया है यानि बहुत ही लंबे टाइम तक पानी हीट होता रहेगा इसलिए यहां पर आप easily 300 degree Celsius तक की हीट आना स्टीम भी पा सकते हैं और इनके भी obviously solar boiler आप चला ही सकते इतना high temperature मिल गया है तो भाई अब आया आपने picture का main hero main hero यानि इस तरह से कि आपकी exam वालों को यह question बार बार पूछनों बड़ा मज़ा आता है क्योंकि बच्चे जो है ना नाम सुनके confusion यह क्या है पूछ लिया है यह लोगों ने इसा तो कोई collector ही नाम ले क्योंकि यहां पर heliostat concentrator नाम डाल दिया collector आता ह नहीं है बहुत ही simple logica अब आपने नाम सुन लिया तो exam में तो कम सकम आप नहीं डरोगे रोगे भी नहीं तो heliostat concentrator क्या है वो पहले समझ देते हैं तो जब मैं कई सारे आईनों को इस तरह से adjust करके रख देता हूं ना कि बहुत ही बड़ी parabola क surface मुझे मिल जाती है और जो ए heliostat का नाम देते हैं इसके अंदर में आपको बता हो heliostat का जो word है helios वो सूरच के उपर जाया है सूरच को हम helios कहते है ग्रीक में उसके उपर जैनि solar energy का ही नाम दे दिया है कि सूरे energy को concentrate करने वाला setup तो उसका simple figure आप देख सकते हैं यहां पे आप देख रहे हैं कि एक tower ह और चार आइनों के उपर solar radiation आ रहे हैं वो चारो चार आइने एकडम चकाच्वांत के साथ tower के उपर अपना solar radiation फेक रहे हैं reflect कर रहे हैं concentrate कर रहे हैं लेकिन आपको एक बात clear कर दूँ कि सिफ चार आइने होते से करोड हजारों आइने होते हैं जो उस tower को घेर के चारों परापोला शेप आपको मिल जाता है जो इस tower के center point पे concentrate करता है अब इसके अंदर खास बात ही है कि जितने भी चुटे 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 ननने ननने पिदी बिदी मिरर हैं न ये सारे mirrors के अंदर individual tracking system लगा हुआ है वो इस तरह से काम करता है कि जैसे सुरस्दादा position बदले त कि solar radiation पे पूरा ले ले और exact वो जो radiation reflect करके सिद्धा tower के उपर ही जाएगा वही एक focus point पे फिजना है अप लोग को तो उसी focus point पे impact कर देते है अपना radiation को reflect कर देते हैं वहाँ पे इस तरह से इनके अंदर हर एक एक mirror के अंदर हम tracking system लगाते हैं और वो जो पहले figure देखी तो व जाबा एक complex वाला जो exam में नहीं पुछते लेकिन आपको पता होना चाहिए ऐसा होता है जिसमें double reflection की मदद से हम काम करते है कि एसे कि पहले तो भई ये एक बार ये heliostat reflect कर देता है फिर यहाँ पर एक common point से pass होने के बाद एक उंटा reflector हमने एक और दार है parabola का जो उसको और concentrate ज्यादा करता है तो इस तरह से हमें दो focal point मिलते हैं और जो दूसरा focal point आता है जा पर दूसरी बार concentrate रहते हैं वहाँ पर हम heat source लगाते हैं लेकिन main बात आपको यह देखने कि इसके अंदर ध्यान से देखने पर आपको पता चाहिए कि हमारे सब सारे heliostat जो काच है उन सब का एंगल अलग अलग है क्यों कि सूरज की position एक time पर fix होगी किसी भी instant पर लेकिन उसके radiation की direction हर काच की position के हिसाब से अलग अलग आएगी इसलिए completely उस radiation से 90 degree position पर आने के लिए और tower पर focus करने के लिए इन सब का एंगल अलग होगा इसलिए इन में individual tracking system डालना पड़ता है इसक पर एक heliostat को zoom करके बताया गया है कि उसके अंदर 50 cm के diameter वाले 10 mirrors को 10 mirror sheets को concave mirror sheets को हमने 5 और 5 दो side में करके adjust करके लगाया हुआ है तो इस type की geometry वाला एक heliostat आप देख सकते हैं तो इससे क्या होता है कि हमें concentrate करने में easy होती है और कम खर्चे में यानि कम reflective surface में हमारा काम कर सकत और इसके अंदर हमें 300 degree Celsius तक की steam easily मिल सकती है और obviously क्यूंकि हमें इतना high temperature मिल रहा है तो और यह container भी बहुत बढ़ा है at least एक इनसान जितना तो बढ़ा है उससे तो बढ़ाई है तो इतना सारा पानी एक साथ heat हो रहा है तो यहां पर हम solar thermal power plants को easily set up कर सकते हैं इसमें से जो पानी घरा मा हो रहा है उससे हम एक steam generate कर सकते हैं और उससे turbines रंगर के power generate कर सकते हैं अब आ रहे है सबसे नमूना सबसे अजीब और गरीब collector जो है collector with fix reflector and moving resource नाम यह सब अक्वा से नीद आ जाए सुनने वाले को तो दूसरा simple नाम देता है कि है बढ़ी SRTA stationary reflector and tracking absorber अब इसकी उठ जाओ कैसे हुई है आपको समझाते हैं हमारे जो scientist है बहुत खुजली चलती रहती है उन्हों को शांती से बैठा नहीं जाता कुछ नया करना है लेजंड बनना है उनको तो क्या किया उन्होंने भई सबके अंदर heliostat जो आया ने latest उसके अंदर तो भई हमने reflector को चला दिया इदर उदर ताकि एक point focus आ जाए लेकिन अब हमें रिसीवर को हिलाद आएंगे कि होगी हमारा innovation तो मैं आपको एक simple figure से समझाता हूँ कि इस टैप के parabola disk होती है जो सेम आपकी parabola disk collector जैसे होती है बस फरक यह आ जाता है कि यहाँ पर जो आपका receiver है वो movement कर सकता है tracking system जो है receiver को motion देता है आप ना कि हमारी reflecting surface को अब यह जो reflector हमा हमारा बना हुआ है वो भी obviously mirror strip से बना है और spherical form में है और जो हमारा absorber है उसको हमने hinge किया है या pivot किया है कुछ इस तरह से उसको required motion हम दे सके जूरत पढ़ने पर और obviously यह जो absorber यह receiver है हमारा यह हमेशा curvature या फिर center of curvature के focus पे ही रहता है यहाँ पर सारा radiation focus हों कि obviously वही पर या इस तरह से कि सूरज की दिशा में एक बार पेस करके रख गया तो हर टाइम सूरज द्यादा की किरने इस पर पढ़ती रहेगी और नया नया focus point बनाती रहेगी और हर direction से इसके उपर सूरज की किरने आ सकती है लेकिन क्योंकि सूरज की position change होती रहेगी उस इसका focus point भी थ इनके end map solar radiation आपके यहां से आ रहे है तो उसका focus point कुछ नीचे shift हो गया तो यह जो नीचे shift हो गया है इसको motion देने के लिए हमने tracking system से receiver को नीचे slide कर देना है यानि यहां से हमारे receiver उपर नीचे slide हो सकता है इसके लावा जो दूसरा arrangement है हमारे पास उसके अंदर हम इसे hinge कर दे हैं कि जिस direction में हमारा solar radiation का focus point shift हो का उस direction में यह hinge support से shift होता रहेगा तो हमें maximum efficiency obviously नए focus point पे क्योंकि हर बार receiver आता रहेगा तो हर time constantly वो जितने time तक सूरज की radiation मिलते रहेगी उतने time वो concentrated radiation को absorb कर गा इसलिए उसके efficiency जादा ही आएगी और क्योंकि इनकी efficiency ज्यादा है तो obviously इनको भी हम water heating और power generation के लिए use कर सकते हैं इतने लंबे topic के बाद आपको खुशी होगी कि यह वाला जो छोटा सा topic था इसके type जो deep question आते वो आप समझ चुके हैं अब चाली उपर वाले जो question है वो जो आपकी exam में पूछते हैं कि भई flat collectors के comparison में concentrating type collectors के क्या advantages और disadvantages हैं तो सबसे पहले तो हम advantages की बात कर लेते हैं क्योंकि अच्छी ख़बर सुनना सबको अच्छा लगता है तो पहले भई चलो इसकी बढ़ाई कर लेते थोड़ी flat plate के comparison में तो सबसे पहली बात अगर मैं flat plate की बात करूँ और इसकी बात करूँ और दोनों का surface area compare करूँ तो जितना surface area flat plate पे अगर उतना surface area इसका भी होगा फिर भी concentrating type के अदर मुझे temperature जो मिलेगा वो जादा होगा क्योंकि आप जानते हैं कि absorber से जादा reflecting surface होगा इसलिए उसे concentrated radiation मिलगा इसलिए उसका temperature जादा ही मिलने वाला है सेकेंड की यहाँ पर अगर मुझे temperature सेम करना है तो जो ट्यूब की लंबाई है जिसमें से मुझे water को पास करना है वो जो passage है वो मैं reduce कर सकता हूँ और obviously क्योंकि same temperature की बात कर रहे है तो इसकी efficiency जादा है वो ही इसका main reason है और क्योंकि यहाँ पर हमाएं बहुत ही छोटे एरिया से पास करना है यहाँ पर heat transfer rate बहुत ही जादा मिलेगे आपको इसलिए आपको जो fluid है वो बहुत ही rapidly हीट होगा मैंने आपको parabolic disc collector में भी कहा था कि जस्क पानी उस point से पास होता है उतनी देर में वो heat up हो जादा है 300 यह 200 degree Celsius के आज पास तो यहाँ पर heat transfer rate हमारा बहुत ही जादा है flat plate collectors के comparison में और obviously तो कि flat plate के अंदर हमें इतना high temperature नहीं मिलता हम उन्हें power generation के लिए use नहीं कर सकते लेकिन जो concentrating type हैं में हमें easily 100 से लेकर 300-400 degree Celsius तक की temperature range मिल सकती है और यह temperature range steam बनाने के लिए ideal मानी जाती है और इ यूज कर सकते हैं और क्यूंकि इसके अंदर constantly high temperature maintain देता है कि यहाँ पर freezing की problem नहीं आती है इसलिए यहाँ पर antifreeze protection नहीं देना पड़ता जो flat plate collector में problem देखिए वहाँ पर tubes फट जाती थी freezing होने के वाए से यहाँ पर freezing नहीं होती और इसलिए antifreeze का protection का खरचा था वो यहा accumulation cost यानि आपके energy को collect करने में आपने जितना time utilize किया है उस time में आपका जो cost accumulate हुआ है वो बताता है क्योंकि industry वालों के लिए time is money तो जितना time कम time में आप energy को accumulate कर सकते है उतना आपका accumulation cost कम आएगा और क्यूंकि यहाँ पर heat transfer rate बहुत ही fast है तो obviously यहाँ पर accumulation cost कम है यह उसका पूरी खबर सुन लेते हैं जो फिर वी दिखने पड़ेगी है disadvantage तो यहाँ पर सिफ और सिफ बीम radiation को energy conversion के लिए use कर रहे हैं diffuse radiation यहाँ पर किसी काम के नहीं है इसके बाद क्यूंकि हमारे reflector ही है बही करता धरता जो concentrate करता है radiation को तो अगर reflector के ऊपर किसी भी टाइप का dust या moisture collect हो गया तो efficiency गई तेल लेन है इसलिए हमें बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है कि बही reflector को कुछ हो ना जाए इसलिए उसको हर बार-बार frequently कि उसको साफ़ करने परते हैं इसके वी से maintenance course आपका बढ़ जाता है अब एक दूसरा term हो जो आपको पता होने चाहिए वह है energy flux कि किसी भी time के instant वे आप कितनी energy को एक जगा पर concentrate कर रहे हो तो क्यूंकि यहां पर बहुत ही बड़े area से छोटे area पर energy आ रही है तो constantly जैसे भी अगर थोड़ा स से change होता रहता है और flat plate collector के comparison में इनका जो design है न वो तो आप समझी गए कपसे देख देखे figure कि बहुत complicated है इसलिए उसका खर्चा जो है manufacturing का वो भी जाता है और सबसे main मुद्दे की बात अगर efficiency चाहिए तो कितना भी खर्चा करना पड़े बड़े बड़े ट्रैटिंग सिस् जो exam बलों को पूछने में बड़ी मज़ा आती है ऐसे तो अभी तक जो हमने दो lecture में बात की के advantage, disadvantage उससे भी answer बना सकते है लेकि मुझे पता है ऐसे नमूने आते ही है lecture देखने कि जिनको इतना simple table बनाना भी नहीं है तक हम पर जाने है तो चलो मैं ही आपको बता जता हूँ कैसे बनाते table तो एक बाजो हम रखते flat plate collectors यानि non concentrating type collectors और दूसरे बाजो concentrating type collectors तो सबसे बेल है flat plate collectors जो है वो बिना किसी variation की यानि जैसे radiation आए उसको absorb करा देते हैं लेकिन जो concentrating type वाले है वो focus करने के बाद absorb कराते है lens या किसी भी reflector की मदद से यह उनका पहला difference है जो बहुत ही obvious था अब दूसरा कि फ्लैट प्लेट के अंदर हमें high temperature तो मिलता नहीं है इसलिए वो low grade वाले solar thermocollector है और इनके अंदर बहुत ही high temperature मिलता है तो यह medium या high grade वाले solar thermocollector है बाद में flat plate के अंदर absorber का surface area और receiving surface area यानि हमारा जो class कवर था वो दोनों का ही surface area same था equal था लेकिन य बहुत कम होता है बाद में flat plate collector जो है beam और diffused दोनों radiation को यूज करके heating करते हैं लेकिन concentric सिफ और सिफ beam radiation से सपत ली हुई है कि हम सिफ beam radiation कोई concentrate करेंगे अब obvious बहुत ही simple बात है यार कि flat plate वाला simple था design में construction simple था तो उसका खर्चा काम आएगा बनाने का और concentrating वाला भई high level design वाला complicated design वाला तो खर्चा भी जाद ही लेगा और क्योंकि flat plate कलेक्टर वाला है तो उसका limited application था भई कि पानी heat कर सकते हो space heating कर सकते हो या अफिर खेती पदात को सुखाने के काम आसकता है वूर सिजनी करने के काम लेकिन power generation के काम भई अपना concentrating collector ही आएगा main hero अपना high temperature वाला और इसलिए electrical generation के लिए बहुत काम आता है वो औ और हम सब जानते हैं का भई flat plate collector के efficiency कम होती है और concentrating की ज्यादा होती है क्योंकि वाँ पर concentration कर रहे सिंपल चलो भई अब मेरे ख्याल से तो आप आज के लिए बहुत पक चुके है हाँ आपकी पकने की capacity होगी और भई मेरी पकाने की capacity नहीं यही रेक्चर रोकना हो अगली बा कर दो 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 झाल झाल